तो नमस्कार मैं विपल सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारी इस YouTube चैनल Study Capital पर आज MS Sociology का पेपर CET PG 2024 का हुआ है और आप सभी लगतार क्वेरी कर रहे थे कि सर अभी तक पेपर का रिविव आपने नहीं बता है कि MS Sociology का पेपर कैसा था बाकी students ने कैसा attempt किया है जिसके माध्यम से मैं जान सकूँ कि हमारा पेपर कैसा हुआ है तो आज की इस वीडियो में MS Sociology के पेपर का रिविव मैं आपको बताने जाए हूँ इस पर ध्याल से इस वीडियो को देखिएगा मेरी बातों को ध्याल से सुनिएगा और जितने भी students हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं इस टड़ी का अपटल का कोई पहला वीडियो देख रहे है जितने भी students से हमने review लिया हमारे YouTube students से भी और हमारे paid course के students से भी काफी paper moderate से आसान की तरफ था यानि paper cut in बिलकुल नहीं था और moderate भी कह सकती की moderate से आसान की तरफ था यानि paper tough नहीं था लेकिन मैं average attempt की बात कर रहा हूं तो 50 से लेकर 60 के बीज का है और जो अच्छे students है नहीं जुन्हों ने अच्छे कहने का मेरा मतलब यह है कि जिन्हों ने काफी better time से पढ़ाइटी थी उन्होंने 60 plus 65 plus भी questions attempt की हैं और लगवग सही सही तो इस तरीके का paper रहा है cutoff जो है एक average में रहेगा में sociology का cutoff का जो analysis है वो मैं बहुत जल्द आप लोगों को अलग-अलग subject का paper जब complete हो रहा है तो इक अठा आप सभी तक पहुचाऊंगा इसलिए निश्चिन्त रहिएगा paper ठीक ढग था आप comment box में बताईए कि paper आपका MS sociology का कैसा हुआ है और साथ में study capital के साथ जुड़े रहिएगा further updates के लिए चैनल को subscribe करिएगा इस वीडियो को like करके सभी तक पहुचा दीजिए और जितना अधिक सदी comment आएगा उससे और भी वैतर भी निकल के आ सकता है paper का level आज average था एनि moderate से आसान की तरफ था MS sociology का आपका paper कैसा हुआ है comment box में बताईए धन्यवाद